तो नमस्कार मित्रो आप सभी का श्वागत है एक बार फिर से स्याम एजूकेशन वर्ड यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे डिप्लोमा पॉल्टेक्निक मैकेनिकल इंजिनिंग के न्यूट स्लेवर्स दोस्तो अगर आप डिप्लोमा पॉल्टेक्निक मैकेनिकल इंजिनिक के फर्स स्टुडेंट हैं और कौन कौन से subject कितना important है, उन subject की तयारी कैसे करें, ताकि आप अपने semester examination में बहतर से बहतर number को gain कर सकें, और कौन कौन से subject का कितने-कितने number का practical और theory exam होता है, इन सारे सवालों का जबाब जानने के लिए बने रहें वीडियो के end तक, वीडियो काफी important होने वाली है, बट आज का ही वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा important होने वाली है, आगे दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको उससे पहले बताना चाहूंगा कि Diploma Polytechnic का exam semester wise करा जाता है, 6 महिने में एक semester का exam करा जाता है, अर्थात 1 साल में पूरे 2 semester का exam exam होता है, और 3 साल में पूरे 6 semester का exam करा जाता है, इसके बाद हम जानेंगे कि Diploma Polytechnic Mycanical Engineering के 1 semester में total आपको कितने subjects का study करना होगा, तो दोस्तों Diploma Polytechnic Mycanical Engineering के 1 semester में total आपको 5 subjects का study करना होगा, जिस subject का नाम कुछ इस प्रकार दिया गया है, आप उन subject का नाम देख सकते हैं, इन सारे subject में से कुछ subject का retain exam होता है, कुछ का only practical होता है, और कुछ subject का practical और retain दोनों कराया जाते हैं, तो दोस्तों आईए इन सारे subjects को एक एक करके देखते हैं, जिसमें number 1 पे जो हमारा subject है, वो है applied physics first, इसे short court में अनुपरिक तुभात तकी first के नाम से भी जानते हैं, इसमे आपका practical viva और retaining jam तीनों कराया जाते हैं, जिसमें 50 नमर का इसमें आपका practical और viva होता है, और 50 नमर का इसमें आपका retaining jam कराया जाते हैं, यानि कि total आपका इसमें कुल मिलाकर external और internal 100 नमर के exam कराया जाते हैं, और दोस्तों ये subject आपका काफी जाता important subject है आपके exam की district code से, और आप अपनी study को अच्छे तरीके से continue करना चाहते हैं तो otherwise अगर आपके पास old book है तो आप उससे भी कर सकते हैं no problem इसके बाद डिपलमा पॉल्टेगनिंग माइकेनिकल एंजिनिरी के फर्स्ट समेश्टर के student को number two subject जो पढ़ना होगा वो है applied mathematics first इसे हिंदी में अनुपरिक्ट करित फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं इसमें आपका only video exam होता है इसमें कोई practical vibe नहीं कराया जाते हैं और दोस्तों ये subject में काफी ज़्यादा important subject है आपके exam के district course से योगि दोस्तों इस subject में भी काफी ज़्यादा back लेगने का chance रहता है तो आपको इस subject को भी काफी अच्छे तरीके से study करना होगा और दोस्तों आपको इसकी book भी सार्थक या ACN publication की लेनी है अगर आप अपने study को अच्छे तरीके से continue करना चाहते हैं तो अधरवाई अगर आपके पास old book है तो आप उससे भी कर सकते हैं no problem इसको नमबर 3 पे जो हमारा subject है वो है applied chemistry इसे हिंदी में अनुपर्युक्त रसायन के नाम से भी जानते हैं इसमें आपका practical वाईबा और रिटेन एक्जाम कराया जाते हैं जिसमें आपका 50 नमर का practical और वा ताकि इसमें आपका back ना लगे और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि applied chemistry subject को वलनी आपको first semester में study करना होगा इसके बाद आपका इस subject से पीछा छूड़ जाएगा इसलिए दोस्तों आप इस subject को काफी अच्छे तरीके से पढ़के और इस subject को आपको clear करना चाहिए और दोस्तों आपको इसकी book भी सार्थक या ACN publication के लिनी है अगर आप अपने study को अच्छे तरीके से continue करना चाहते है तो otherwise अगर आपके पास old book है तो आप उससे भी कर सकते है no problem इसके बाद number 4 पे जो हमारा subject है वो है communication skill first इसे shortcut में CS first के नाम से भी जानते हैं यह subject भी आपका काफी ज़्यदा important है आपके exam के लिश्टी कोर से और आपके future के लिश्टी कोर से इसमें आपको क्या पढ़ाया जाता है इसमें आपको communication skill के बारे में basic चीज़ों के बारे में ब practical वाईबा और written exam तीनों कराया जाते हैं जिसमें 50 नमर का इसमें आपका practical और वाईबा होता है और 50 नमर का इसमें आपका written exam कराया जाता है यानि कि total आपका इसमें कुल मिलाकर external और internal 100 नमर का exam कराया जाता है और दोस्तों आपको इसकी book भी सार्थक या ACN publication की लिएनी है अनुपरियुक्त आरेखन के नाम से भी जानते हैं इसे सौटकॉर्ट में ED 1st के नाम से जानते हैं यह subject आपका काफी ज़्यदा important subject होता है इसमें आपको क्या करना होता है इसमें आपको only drawing बनाना होता है इसमें कोई retail exam नहीं होता है और दोस्तों इसका paper आपका total start number का होता ह जिसमें आपको passing mark minimum 20 number लाने होंगे तभी आप इस exam में पास हो पाएंगे और दोस्तों आपको ED 1st की book भी सार्थकिया ACN publication की लेनी है अगर आप अपने study को अच्छे तरीके से continue करना चाहते है तो अधरवाई अगर आपके पास only book है तो आप उससे भी कर सकते हैं no problem तो दोस् उम्मीद करते हैं कि डिप्लोमा पॉल्टिक्निक माइकेनिकल एंजिनिंग के फर्स्ट समेंस्टर से रिलेटेड लेटेस्ट स्लेबस के बारे में जानकारी आपको योज़फूल लगी हूँ तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब इस चैनल है इस पर वाशिंग वीडियो मिलते हैं एक निव वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद बंद मातरम